नमस्ते, मैं हूं Jyoti Budhia. Very good evening to everyone. तो मैंने बहुत सारी रिक्वेस्ट, डिमांड मुझे मिली है और उसी के ऊपर मैंने सोचा कि चलो आपके लिए एक दिन और बढ़ाया जाए। और इसमें हम क्या करेंगे कि जैसे हम फ्राइडे को आपसे शेयर मार्केट का डिस्कस करते हैं कि क्या प्राइस है, आपके शेयर्स आप हमसे डिस्कस करते हो कि क्या लग रहा है, क्या होगा, तो ट्यूसडे को हम नॉलेज बेस्ड session रखना चाहते हैं, जिससे हम कोई भी एक टॉपिक पे नॉलेज लेंगे। आप पूछोगे, जैसे सपोज़ करो आज मैं आरएसआई ले रही हूँ, तो आरएसआई से रिलेटेड मैं कुछ समझाऊंगी, फिर आप लोगों के यहाँ से कोई क्वेरी आएगी उन उसको मैं समझाऊंगी। तो इस तरह से एक लाइव इंटरेक्शन हो जाएगा। और जैसे मैंने आपसे कहा था, आप लोग मेरे रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके और मुझे बता रहे हो कि आप क्या सीखना चाहते हो, तो इसीलिए हमने ये स्टार्ट किया है कि अब से ट्यूसडे के लिए आपके पास एक नॉलेज session मिलेगा आपको, जहां हम आपको सिखाएंगे। Because इसी को जो फाइनेंशियल लिटरेसी है और प्लस मार्केट लिटरेसी है, मैं इसको बहुत बढ़ाना चाहती हूँ। इवन upsurge भी इसको बहुत बढ़ाना चाहते हैं, और मैं ही नहीं और भी ट्रेनर्स आएंगे जो मार्केट प्रैक्टिशनर्स भी हैं और आपको सिखाएंगे। तो अगेन, जैसा मैं हमेशा सबसे कहती हूँ कि आप मुझे बताइए आपको कौन-कौन से टॉपिक्स चाहिए, उस पर मैं वीडियोस भी बनाएंगे हम लोग, और साथ में हम लोग क्या करेंगे कि आपके लिए एजुकेटिव वीक में वन डे स्टार्ट करेंगे, और अगर और भी मिलता रहा तो शायद और एक स्टार्ट कर दें। Let us सी, देखते हैं। तो आज मैं सबसे पहले इंडेक्स बेस लेके आ करती हूँ और आरएसआई पे स्टार्ट करती हूँ। तो जैसा मैं देखती हूँ हमेशा मॉर्निंग में, क्या देखती हूँ कि आज कौन सा इंडेक्स में मूवमेंट है और कौन सा इंडेक्स क्या बोल रहा है। मैं जैसे ये देखा, मैंने ये देखा कि इंडेक्स में C N X I T, C N X I T में अच्छा खासा आज मूवमेंट आया, और अगर मैं देखूं तो it is almost like open और लो नियर बाय, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, है करीब सौ एक पॉइंट का। तो यहाँ पर सबसे पहले जैसे मैंने कहा आरएसआई देखूंगी, और आरएसआई में मुझे एक ब्रेकआउट मिल रहा है, मिल रहा है। तो आरएसआई में जो मुझे ब्रेकआउट मिल रहा है, मतलब ये तो हायर टाइम फ्रेम्स मुझे क्या कहेंगे, तो हायर टाइम्स में अगर आप देखेंगे तो मेरा ऑलरेडी मार्क्ड है कि अगर ये ब्रेक हो जाता है which is of January 2022, और अगर ये ब्रेक होता है अभी इस महीने में या अगले महीने में कभी भी या दो महीने बाद भी, तो it will be called as a multi year breakout. ऐसी सिचुएशन में मैं आईटी स्टॉक्स में वो स्टॉक्स को चूज़ करूँगी, हैवी वेट आईटी स्टॉक्स, और फिर उसके पीछे पीछे छोटे आईटी स्टॉक्स जो मल्टी ईयर ब्रेकआउट्स दे रहे हैं। अब आप पूछोगे छोटे आईटी स्टॉक्स मतलब मिड कैप जो इंडेक्स बेस नहीं है, अल्टीमेटली वो भी तो लीडर्स को ही फॉलो करेंगे। तो आईटी का अगर हम देखें तो सबसे बड़ा वेटेज जैसे इन्फी और टीसीएस, विप्रो इनमें था, और उसी के हिसाब से अगर मैं देखूं तो टीसीएस का मूवमेंट जो था अगर मंथली में देखें तो क्या दिख रहा है हमें, ये ऑलरेडी मल्टी ईयर ब्रेकआउट दे चुका है, राइट। और मल्टी ईयर ब्रेकआउट दे चुका है। मंथली का आरएसआई 70 के ऊपर है, सॉरी वीकली का आरएसआई 70 के ऊपर है, ये वीकली का आरएसआई है। और इसको अगर मैं मंथली में करके देखती हूँ तो मंथली के हिसाब से भी इसको थोड़ा सा और पीछे कर देते हैं, तो एक तरह से यहाँ से ये ब्रेकआउट दे चुका है। और अक्टूबर 2021 हो जनवरी 2022 कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो फ़र्क पड़ता है वो क्या पड़ता है कि आरएसआई जो है वो मंथली का भी अबाव 70, वीकली का अबाव 70, डेली का भी अबाव 70। जब ये तीनों टाइम फ्रेम एक साथ 70 के ऊपर आते हैं और कभी ऐसा दिख जाता है तो आप प्राइस की जो मूवमेंट देख रहे हो डेली में, ये देखिए यहाँ से जो ये स्टार्ट हुआ था, यहाँ पर आपको मंथली और वीकली तो मिला था 70 के ऊपर, लेकिन डेली वाला 70 के ऊपर नहीं मिला था। और जैसे ही इसको क्रॉस करके गया तो एक तो आपको यहाँ पर मूवमेंट मिला अप्रॉक्सीमेटली 3% और आज जो मिला वो गजब 4%। तो 3 और 4% अगर आपको 3 दिन में मिलता है तो अप्रॉक्सीमेटली 7%। मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि इसमें 7% आएगा कि 5% आएगा कि 10% आएगा, लेकिन ये मेरा देखा गया है कि जब भी ऐसा मूवमेंट आता है जहाँ पे अगर मंथली आरएसआई अबव 70 हो, वीकली आरएसआई अबव 70 हो और डेली आरएसआई अगर अबव 50 भी होती है, अच्छा वो 50 के ऊपर क्यों होती है? क्योंकि यहाँ के आसपास ये जो पीरियड था यहीं के आसपास हमने सब चीज़ों को 70 के ऊपर देखा, उसके बाद इसमें करेक्शन आ गया, ऊपर गया और फिर जब ये वापस 50 से टर्न लेता है तब अगर मेरे वीक और मंथली 70 के नीचे नहीं उतरे हैं और उतरने का चांस नहीं है तो फिर मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगी, इसे बाय करके रहूँगी। और ये चीज़ इन्फी में भी देखते हैं, क्या इन्फी में भी ऐसा ही है? बिकॉज आईटी इंडेक्स बढ़ा है। Let us see Infy. देखिए इन्फी डेली 70 आज आया है 70 के ऊपर and see the percentage rise 2.5%। इतना स्पीड इन्फोसिस में बहुत कम देखने मिल रहा है ना इन दिनों में, पहले मिलता था। ये देखिए यहाँ पे 70 के पास आया, ये देखिए मूवमेंट, ऐसा पहले देखने मिलता था लेकिन अब बहुत कम मिलता है। तो क्या इसका मतलब वीकली और मंथली भी 70 के ऊपर होंगे? Let us see, वीकली है ना 70 के ऊपर और मंथली, मंथली अभी 70 के ऊपर नहीं है, मंथली अभी 60 के ऊपर है, फिफ्टी, सिक्सटी फाइव के ऊपर है। अगेन मल्टी ईयर ब्रेकआउट नहीं है बट ब्रेकआउट है, और अगर ये यहाँ से क्रॉस करेगा then I can say approximately multi year breakout. Now what is multi year breakout? Multi year breakout में मल्टी पीरियड चाहिए, मतलब एक साल हुआ तो 1 ईयर ब्रेकआउट है, 52 वीक हाई बोल देते हैं हम उसको। लेकिन जब वो 2 साल से का ब्रेकआउट देता है या उससे ज़्यादा का देता है तो हम उसे मल्टी ईयर ब्रेकआउट कहते हैं। और जितना ज़्यादा और जितना लंबा ब्रेकआउट देगा उतना उसमें स्पीड आएगी। मैं आपको वैसे तो पीएसयू इतने भाग ही रहे हैं तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद मैं आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स दिखाना चाहती हूँ जो बहुत ज़ोर से भागे हैं मल्टी ईयर ब्रेकआउट के कारण। ये monthly time frame Coal India बंद हुआ और उसके बाद उसके नीचे नहीं गया, 70 के ऊपर RSI and see the movement it has taken. और ब्रेकआउट 2015 का ब्रेकआउट दिया 2023 अप्रैल में, मतलब अप्रॉक्सीमेटली 7-8 साल, और एक साल भी नहीं हुआ। और इसका ठीक है, अगर सब कहते हैं कि पीएसयू में ये चीज़ था वो है, तो लेट अस चेक लुपिन।
Lupin again multi year breakout, June 2001 breakout दिया अक्टूबर 23 के आसपास, right. And see the movement, RSI above 70 हो गया था। यहाँ पर can you see the closing? RSI के लिए आप यहाँ पे देखिए, जहाँ पे मेरा कर्सर है मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे देखिएगा और प्राइस यहाँ पे देखिएगा। तो ये रहा, ये जो क्लोज हुआ है मंथली 72 या 74 का आरएसआई पे क्लोज, 72 के आरएसआई पे क्लोज हुआ है। 1280 का करीब भाव था, लो में 1128 था, ठीक है, लो हाथ नहीं आया, 1280 में हाथ आया। कब की बात है? नवंबर 23, नवंबर गया, दिसंबर, नवंबर 23 में दिखा, दिसंबर में आप लोग दिसंबर, जैन और फेब, 1, 2 और तीसरा महीना अभी स्टार्ट है, सिर्फ 6-7 दिन निकले हैं। और जो रेंज मिली है, वीकली देखते हैं, चलिए वीकली में यहीं से इसने 70 के क्रॉस कर दिया, ब्रेकआउट पर 70, इसीलिए कैंडल्स में स्पीड आ रही है, मूवमेंट में स्पीड आ रही है। ये देखिए ऑल थ्री सब ब्रेकआउट्स पे मंथली, अब डेली देख लेते हैं, यस डेली भी 70 के ऊपर ही आ गया है। और जब 70 के ऊपर यहाँ पे आया तो इट इज़ जैन एंड अब जो आया है फेब, तो क्या मंथ में हम देखें इसका मूवमेंट? ये देखिए जब जैन में भी 70 आया, मतलब क्या हुआ, मंथली आरएसआई भी अबाउ 70, वीकली आरएसआई अबाउ 70, डेली आरएसआई अबाउ 70। और वो कब दिखा? जैन में। जैन मंथ अकेला था लुपिन को 13-14% खींचने के लिए। This is the beauty when I see all RSI above 70। जी हाँ, आप लोगों की एक और क्वेरी मेरे पास आई है कि आरएसआई का एक स्कैनर हमको बना के दीजिए या आरएसआई का स्कैनर बनता कैसे है वो हमें हेल्प कीजिए। तो मैंने चार्टिंग में उसको बनाया है और बहुत जल्द आपके पास पहुंच जाएगा। मोस्टली तो इसी वीक में पहुंच जाएगा, नहीं तो नेक्स्ट वीक तो रहेगा नहीं बाकी, बिकॉज मैंने लास्ट वीक उसकी सैटरडे संडेज की शूट कर दी है। अब आपकी डिमांड आए और मैं रिकॉर्ड ना करूं, या आपकी रिक्वेस्ट आए और मैं रिकॉर्ड ना करूं, ऐसा हो नहीं सकता। मैं आपके लिए जितनी रिक्वेस्ट आएगी, जितनी डिमांड आएगी, मैं उसे जहाँ तक मेरी कैपेसिटी में होगा मैं उसे करते जाऊंगी। बट आपको रिक्वेस्ट डालोगे तभी तो मेरे तक आवाज़ पहुंचेगी। और दूसरी आवाज़ जो आप लोगों की लाइक्स ने दी मुझे, तो मुझे पता चला कि आप लोग को जैसे आरएसआई का एडवांस चाहिए, क्योंकि उसमें मुझे सबसे ज़्यादा लाइक्स मिले आज तक, तो वैसे ही जैसे जैसे मुझे लाइक्स मिलते जाएंगे मैं उसी टॉपिक का एडवांसमेंट भी लेके आऊँगी और प्लस इस तरह से आके आपको लाइव सिखाऊंगी। तो आपकी कुछ भी क्वेरीज हो तो आप मुझसे लाइव में पूछ सकते हो। अब इसीलिए तो मैं आपसे कहती हूँ कि लाइव अटेंड कीजिए, क्योंकि लाइव अटेंड करोगे तभी ना क्वेरी पूछ सकोगे, क्योंकि बाद में मैं कमेंट्स देखने के लिए जो है थोड़ा सा टाइम कम पड़ जाता है, बट स्टिल मैं कमेंट्स नोट करती हूँ। और कौन से नोट करती हूँ, जो आपकी रिक्वेस्ट है, क्योंकि मुझे फिर वीडियो बनाने में एंगेज होना पड़ता है। अब मैं ले रही हूँ मेटल्स। मेटल्स में क्या दिख रहा है? चलिए मैं आपसे पूछती हूँ, मेटल्स में क्या दिख रहा है माय फ्रेंड्स? ये मंथली का चार्ट है और क्या दिख रहा है? चलिए anybody to tell me, type कीजिए तो मुझे पता चले कि you all are active. हमारा ये डायरेक्ट चैटिंग सेशन रहेगा सर, एवरीवन आ जाइए, पूछिए, बताइए यहाँ पे क्या दिख रहा है? आरएसआई कहाँ है? मंथली में कहाँ पहुंचा? आरएसआई क्या है? विजिबल है? Yes, waiting waiting.
Ma'am लगता है हमारे व्यूअर्स अभी आइडेंटिफाई कर रहे हैं। मैम आया है R S I above seventy, R S I above seventy.
Yes, I got the reply, RSI above 70. Yes, यही तो मुझे पता चलता है कि आप एक्टिव हो और पार्टिसिपेट कर रहे हो भाई, तभी तो मैं और वीडियोस बनाऊंगी।
मैम अभी सबका लाइन से R S I above seventy, above seventy आ रहा है।
आ गया ना, अबाउट 70 आया। अब बताओ, चलो वीकली, वीकली, वीकली भी अबाउट 70 आया।
यस मैम, सेवेंटी सेवेंटी सबका आ रहा है।
अब डेली में इसने ब्रेकआउट दिया है। चलिए मैं आपको ये उसके साथ मर्ज कर देते हैं। ब्रेकआउट दिया, आरएसआई भी किस लेवल पे है? अबाउट 65 है, राइट? 66.91 मतलब 67। अब इस पे नज़र रखना, आपको लाइव का बता के जा रही हूँ, इस पे नज़र रखना। अगर ये भी 70 के ऊपर आ गया तो फिर मेटल स्टॉक्स ढूंढना। और कुछ मेटल स्टॉक्स मैं अभी का अभी आपको बता देती हूँ।
Same pattern almost, yes, with weekly, अभी 70 क्रॉस नहीं किया है, मंथली क्रॉस नहीं किया है, but all are above 65। और इसमें एक और चीज़ जो दिख रही है मुझे, इट अभी इसमें मल्टी ईयर ब्रेकआउट आ गया है। किसमें कौन सा स्टॉक है? चलिए स्टॉक का नाम तो बताइए कम से कम, आगे का सब मैंने आपको बता दिया है। Yes, come on, be quick, stock का नाम तो बताइए क्या है, तभी तो आइडेंटिफाई करेंगे। हाँ, एक चीज़ याद रखिएगा, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड मत करिए। और अभी आप जो सीख रहे हैं उसमें मैं यही कहूँगी, मार्केट 150 साल से था और 150 साल कम से कम और रहेगा, जो आपके मेरे लिए तो बहुत होगा। तो एक शेयर से स्टार्ट, एक क्वांटिटी से स्टार्ट कीजिए। जब ऐसे 10 ट्रेड्स आप निकालेंगे, 10 में से 6, 7, 8 ट्रेड सही निकले, तब क्वांटिटी को एक का 3 करिएगा, फिर 5 करिए, फिर 10 करिए, फिर 20 करिए, फिर 50 करिए। ऐसे कर कर के स्लोली स्लोली क्वांटिटी बढ़ाइए और अपनी कैपेसिटी अपनी पॉकेट से ज़्यादा मत ट्रेड कीजिएगा। स्टॉप लॉस सबसे इम्पोर्टेंट है।
मैम सब व्यूअर्स का आ गया है टाटा स्टील मैसेज।
यस,
और मैम बाकी व्यूअर्स ने कुछ कुछ सजेस्ट भी किया है कि वही आपने जब कमोडिटी के मतलब मेटल्स के स्टॉक्स पूछे थे तब कुछ लोगों ने लिखा है हिंडाल्को, जेएसडब्ल्यू स्टील, सेल के लिए काफ़ी आया है।
हाँ, तो सेल भी मेटल इंडेक्स को सबसे, तो अब मुझे बहुत लोग बोलते हैं कि सुबह सुबह पता कैसे करें कौन से स्टॉक में मूवमेंट आएगी। अरे मेरे भाई, तो सबसे पहले आप इंडेक्स ट्रैक करो कि आज कौन से इंडेक्स में मूवमेंट है। तो सेक्टर का मूवमेंट अपने आप आपको वहाँ से एक आइडिया आ जाएगा कि आज कौन से सेक्टर में मूवमेंट है, फिर वो सेक्टर के स्टॉक्स को ट्रैक करिए और आपको आइडिया आ जाएगा। और सबसे पहले लार्ज कैप में मूवमेंट आता है, फिर एफ एन ओ के जितने बाकी बचे स्टॉक्स में मूवमेंट आता है, फिर कैश वाले स्टॉक्स में मूवमेंट आना चालू हो जाता है। तो देखिए भाई क्या होता है, जो छूट गया ना, लोग बोलते हैं चल ये तो भाग गया, कोई बात नहीं, चल तू रह गया, चल हम तेरे को ही पकड़ लेते हैं। So that is how we behave. और यही बिहेवियर हमको भी बताता है कि भाई सब इस ढंग से बिहेव करें तो अब इसमें चाल आएगी।
मैम आप अपने स्टूडेंट्स को काफ़ी अच्छे से जानते हैं। एक्चुअली ऐसा एक कमेंट था कि ऐसे स्टॉक्स ढूंढे कैसे पहले।
<laughs> तो देखिए मैंने बता दिया ना, मुझे पता है कि आ, कुछ हद तक क्या पूछ सकते हो। तो देखिए sale, what say, come on be quick.
Come on, come on. Multi year breakout, RSI 70 के ऊपर। यस फ्रेंड्स, बस ये एक चीज ध्यान रखना। ये देखिए, ये जैसे ये थोड़ा सा इसको अटका सकता है, बट आरएसआई 70 के ऊपर है, इसलिए पहला ये ब्रेकआउट होता है और ये ब्रेकआउट हो जाए तो फिर और भी मजा होगा। फिर आपका नेक्स्ट टारगेट, इसे बनाते जाइए, टारगेट्स को आगे चलते जाइए। I hope you all are enjoying.
Yes ma'am, सबका सेवेंटी आ रहा है, अबव सेवेंटी, अबव सेवेंटी। अमित जी करके हैं, उनका दो बार ऐसा सबसे पहले कमेंट आया है, तो अमित जी मेरे को लग रहा है काफ़ी एक्टिव हैं अभी।
बिल्कुल। और ये देखिए वीकली में क्या दिख रहा है, weekly is also 70। Now just see, आज सेल में मूवमेंट था। यस फ्रेंड्स, आज सेल में मूवमेंट था। What say do I have to tell you? 3 दिन में यहाँ पे R S I was 66, 70, yesterday 70, तो 5.5% कल और आज ऑलमोस्ट 7.5%। क्या चाहिए लाइफ में भाई? ऐसा छोटा सा ट्रेड भी मिल जाए ना। देखो मैं रिटेलर्स के लिए काम करती हूँ और मैं छोटे-छोटे ट्रेड की ही सजेशन दूंगी, इतने छोटे ट्रेड की सजेशन दूंगी कि भाई अगर लॉस भी हो तो पाँच सौ हज़ार रुपये से ज़्यादा ना हो और प्रॉफिट भी हो तो दो ढाई हज़ार रुपये से ज़्यादा ना हो। मैं अभी लाखों की बात आपसे नहीं कर रही और ना ही मैं चाहती हूँ कि रिटेलर्स विदाउट प्रैक्टिस मेरे से लाखों की बात करें, क्योंकि मैं इन सारी सिचुएशन से निकल चुकी हूँ। 38 इयर्स दिए हैं तो ये सब चीज़ें तो फेस की होंगी ना, मैंने भी अच्छी खासी फेस की है। देखिए मैंने सब चीज़ें बना के रखी है आर एस आई 70 के ऊपर, मंथली, डेली, वीकली सब में मुझे मिल गया है। तो did you get it? How important it is daily, weekly, monthly. अब चलिए लेट अस सी कोई कैश स्टॉक। तो कैश स्टॉक भी बताइए जो स्टील में है, आप में से कोई बता सकता है? लेट अस सी आप में से कौन बताना चाहता है, कौन बताएगा? कम ऑन, बी फास्ट, हम देखना चाहते हैं, आप ही की स्टडी पे हम आपको दिखाना चाहते हैं। आ जाइए, आप बोलिए, मैं यहाँ पे दिखाती हूँ।
कम ऑन कम ऑन, आज से यही तो session स्टार्ट करना था।
मैम प्रवीण जी का मैसेज आया हिंडाल्को।
हिंडाल्को नहीं, मैं कैश स्टॉक की बात कर रही हूँ,
अकबर जी का आया है जेएसडब्ल्यू। फिर
मैं कैश स्टॉक की बात कर रही हूँ। एफ एन ओ स्टॉक्स में मूवमेंट आएगी तो पीछे पीछे मैं ये दिखाना चाहती हूँ कि कैश स्टॉक्स में भी मूवमेंट आती है। यस,
एक सेकेंड, पेट्रोनेट, वेदांता,
ये सब एफ एन ओ स्टॉक्स है भाई, मुझे कैश स्टॉक्स दीजिए।
किसी ने एपीएल अपोलो लिखा है।
एपीएल अपोलो, अच्छा अब ये एपीएल अपोलो स्टील नहीं है,
मैम
कैसे पता? चलिए मैं आपको एक हिंट देती हूँ। ओके, यहाँ पे बॉटम में फोर मैट्रिक्स वाला एक छोटे से चार स्क्वायर दिख रहे हैं सबको। मैं इसको क्लिक करती हूँ और इसमें फाइनेंशियल्स पे क्लिक करती हूँ। ओके, मुझे पूरा ओवरव्यू फाइनेंशियल सब कुछ मिल जाता है, पूरा, कब ये कंपनी बनी थी, ये क्या प्रोडक्ट है, इस इन, अ, जो है एपीएल अपोलो जो है ये किस में है, सब कुछ मुझे यहाँ पे मिल जाता है, राइट। यहाँ पे सब कैपिटल स्ट्रक्चर और क्या इसका रेशियोज है, इसकी प्रॉफिटेबिलिटी है, रेवेन्यू ब्रेकडाउन, एस्टिमेट्स, डिविडेंड, सब मुझे मिल जाता है। डिविडेंड हिस्ट्री, यहाँ तक कि अगर मैं चाहूँ तो यहीं से स्टेटमेंट भी देख सकती हूँ, स्टेटिस्टिक्स भी देख सकती हूँ, डिविडेंड्स भी देख सकती हूँ कि कंपनी का डिविडेंड यील्ड। अब डिविडेंड मैं जो देख रही हूँ तो उसके हिसाब से कंपनी का डिविडेंड जो है वो कंपैरेटिवली ठीक है, दो साल बाद इंक्रीज हुआ है, बट दो साल में ऑलमोस्ट फ्लैट है। अर्निंग्स देख सकते हैं, रेवेन्यू देख सकते हैं, ट्रेडिंग व्यू में कितना कुछ है जो हम देख सकते हैं। गॉट इट? तो ये देखिए, कभी आपको चांस मिले तो इसको भी स्टडी कीजिए कभी। और यस, इस पर
मैम कमेंट्स में सबसे ज़्यादा मॉइल आया है।
हाँ, और इसके ऊपर भी हम आपको कभी एक यूट्यूब बना के देंगे, इसको कैसे यूज़ करते हैं। मॉइल, अब मॉइल क्या स्टील है? देखिए आप ही को बता रही हूँ, आप इसमें देखिए और मुझे बताइए ये क्या मॉइल स्टील है, मेटल है? हम मेटल्स में देख रहे थे तो overview, company is in production manganese, मेटल्स है, मिनरल्स में है, right, mining, manufacturing, power generations. तो यहाँ से आपके जो, क्यों मैंने ये बताया, चलिए, मैंने बहुत बार या समझो तो ऑलमोस्ट इतनी बार देख लिया कि हम लोग शेयर परचेज करते हैं और फिर जब गले पे शेयर आ जाता है तब पता करने की कोशिश करते हैं कि ये कंपनी करती क्या है। तब तक तो हमें यही नहीं पता होता कि कंपनी किस सेक्टर को बिलोंग करती है। तो आपको सिर्फ एक छोटी सी स्टडी मैं देती हूँ ना कि पहले आप ये देखिए, जब आप सेक्टर देख रहे हैं तो पहले देखिए कि आप जो स्टॉक देख रहे हैं वो कौन से सेक्टर को बिलोंग करता है और फिर उस सेक्टर के आज इंडेक्स में क्या पोजीशन है। तो ऐसे करके मैं उसको टॉप डाउन अप्रोच ले सकती हूँ। यस, what से?
मैम एक और आया है मानक्सिया स्टील, M A N A.
हाँ, मनक, मनकसिया स्टील। अब ये स्टील, इसके अंदर लेट्स सी इसका वॉल्यूम क्या है। कुछ चीज़ें होती है जो हमें देखने की बहुत ज़रूरत होती है। इसका एवरेज वॉल्यूम क्या है? यस, इस, इसका एवरेज वॉल्यूम जो है तीन, तीन लाख, दो लाख, और प्राइस जो है ऑलमोस्ट सराउंडिंग में है। डेली का आरएसआई कोई, कोई खास नहीं है, वीकली आरएसआई 50 के नीचे है my friend, monthly RSI में भी दम नहीं है, तो मैं क्या करूं ऐसी सिचुएशन में। मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिया था और उसके बाद 105 का 200 तक जाके आ चुका है, वापस नीचे आया है। अभी तक इसमें मुझे क्लैरिटी नहीं दिख रही है। तो let's find some another stock of steel.
Ma'am Kalyani steel करके एक और आया।
Yes, Kalyani steel, ये देखिए, do I have to tell you? Yes my friends, do I have to tell you? 70 RSI के ऊपर, 70 आरएसआई के ऊपर monthly with multi year breakout, दोनों चीज़ मिल जाती है। उसके बाद जब प्राइस भी 70, यहाँ से 70 लिया, फिर वापस 70 के आसपास आया और मल्टी ईयर ब्रेकआउट के ऊपर जब बंद दिया तो इसकी मूवमेंट आप देखिए। और फिर मैं आती हूँ डेली पे, तो डेली में देखिए मुझे 65 यहाँ पे जो 70 के ऊपर गया और क्लोज किया, तो उसके बाद भी अगर मैं लेती हूँ तो 5 और आज का 4 5 मिला के 10% का मूवमेंट दो दिन में मिला है। मैं ये नहीं कहती हूँ कि ये हमेशा ही होगा, अगर ये 60% का भी स्ट्राइक रेट पे आता है, बाकी के लिए स्टॉप लॉस में आपको बहुत बहुत स्ट्रिक्ट रहना पड़ता है, जैसे कि मैं रहती हूँ एकदम कड़क, तभी ऐसे चांस मिलते हैं। ओवरऑल मेरी साल की में या कुछ भी, मुझे घर में पैसा आया ना, I am happy. करोड़ों रुपए आए नहीं आए, एज अ रिटेलर आप हो, जब मेरे पास आते हैं लोग या क्या कहते हैं, हमें कंसिस्टेंट इनकम चाहिए, और फिर उनको ओवरनाइट लाखों रुपए चाहिए। आराम से करिए, बहुत टाइम है, धीरे धीरे निकाल लेंगे। आज सिखाया, ऐसा नहीं है कि, कि जादू की छड़ी है, कल घुमाया और परसों से पैसा अंदर, ऐसा नहीं होता। ऐसे ट्रेड अभी देखिए कितने सारे स्टील ढूंढने के बाद एक कैश का स्टॉक मिला ना, तो इसलिए ये सब चीज़ें नहीं मालूम हो तो यहाँ पे जाइए, ये मैट्रिक्स खोलिए, फाइनेंशियल, मुझे पता है और भी वेबसाइट्स है जैसे स्क्रीनर है और है, लेकिन अगर हम ट्रेडिंग व्यू पे चार्ट देख रहे हैं तो ट्रेडिंग व्यू हमको ये फैसिलिटी दे रहा है कि हम इसको देख सकें। तो ओवरव्यू में आ रहा है engages in manufacture of forging and engineering quality carbon and alloy steels, तो मेटल्स में आ गया ये हमारे काम का। और इसमें अगर हम देखते हैं समरी, तो price to earning ratio, price to sales ratio सब दिख रहा है हमको यहाँ पे जैसे जैसे हम चाहते हैं। और अगर हमें ये भी देखना है कि इसके स्टेटिस्टिक्स क्या है, वो भी हम देख सकते हैं। तो पूरा रेशियोज आपके पास है, प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज सब, जिसको जो चीज़ समझ में आए वो देखिए। क्या कहते हो, अच्छी चीज़ है? किस किस को ये अच्छा लगा? अगर अच्छा लगा तो मुझे बताइएगा, तभी तो वीडियो बनेगी। टॉपिक्स थोड़ा हिंट मैं भी दे देती हूँ, ऐसी बात नहीं है। यस, फिर बताइए कौन सा स्टील आया है?
मैम उससे पहले अ, अभिजीत जी का डाउट है कि सो मैम एक बार वो प्रोसेस ही समझ रहे हैं कि so we have to see monthly RSI cross 70 और already greater than 70, then weekly is greater than 70 और crossing 70 then daily crossing 70, this will be the most of the time give breakout, am I correct?
यस, hmm हम्म, हाँ,
ऐसा क्वेश्चन है उनका।
It generally gives breakout, there is no guarantee, but yes I have seen 10 में से एटलीस्ट 7 या 8 देते हैं। और मैं तो कहती हूँ कि मेरे हाथ में अगर 6 भी आ गए तो फिर स्टॉप लॉस के साथ अगर इसको यूज़ करती हूँ तो फिर भी मुझे प्रॉफिटेबल जर्नी ही मिल जाएगी। I'll be very happy with that also. और इसी का स्कैनर लेके मैंने वीडियो बनाया है, जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा। और हो सकता है जो लोग इसे पाँच सात दिन बाद देखें वो डायरेक्टली इस वीडियो में ही हम उस लिंक को ऐड कर देंगे और आप उस पर क्लिक करेंगे, शायद यहाँ पे आपको आई करके कुछ आएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वो देखने मिल जाएगा।
मैम नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास आया है NMDC steel and strips.
NMDC steel, yes, NMDC steel. तो ये मंथली, मंथली में इतना बड़ा मेरे पास पूरा एम्प्टी है तो RSI is not proper. Weekly not complete, फिर भी आरएसआई सेवेंटी के ऊपर है। इतना छोटे में क्या होता है कि आरएसआई पूरी तरह से बनता नहीं है। हाँ, थोड़ा सा बड़ा टाइम फ्रेम हो ना, मतलब थोड़ा इतना बड़ा भी होना, कंप्लीट नहीं हो कितना भी, तो भी एक आइडिया अच्छा आ जाता है। यहाँ पे भी सेवेंटी, तो वीकली को अगर मैं कंबाइन करती हूँ तो देखिए ये जो मूवमेंट आया है कब से आया है, पच्चीस जनवरी, और वीकली में ये कब आया था, वीकली में तेईस जन, वही तेईस पच्चीस जनवरी, और उसके बाद ये एक ही वीक में बीस बाईस, बीस इक्कीस परसेंट ऊपर। इससे ज़्यादा तो और क्या कहूँ, क्या कहते हो फ्रेंड्स। तो आज मैंने यही टॉपिक चूज़ किया कि चलिए आरएसआई पे ही आपसे थोड़ा सा डिस्कस किया जाए। I hope आप लोग को मज़ा आ रहा है।
यस मैम, उस पर काफ़ी सारे लोगों आया, very nice, excellent ma'am, yes काफ़ी मज़ा आ रहा है।
फिर हमारे पास अगला क्या आ रहा है,
मैम उत्तम गलवा स्टील।
आ, उत्तम गलवा स्टील, ठीक है, बट ये बीएसई से ही रिलेटेड है ना, if I am not wrong. Try कीजिए कि दोनों एक्सचेंज में लिस्ट हो, because देखिए लिक्विडिटी आपकी मार खा जा रही है। वॉल्यूम आपको दिखेगा, लेकिन मैं जनरली वो कोई भी शेयर नहीं देखती हूँ जिसकी प्राइस एटलीस्ट पच्चीस रुपए के नीचे हो। पचास के ऊपर हो तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन ये मार्केट में ये इंडेक्स के लेवल पे पच्चीस के नीचे कोई स्क्रिप्ट देखने का मज़ा मुझे तो नहीं आएगा।
हाँ,
मैम राहुल जी का डाउट है कि मैम इन अप ट्रेंड इंट्राडे में आरएसआई डाउन साइड मूव करता है बट प्राइस अपसाइड जाती है, कैसे कंफर्म?
ऐसे पॉसिबल कौन सा स्टॉक है आप पहले मुझे वो बताइए। Let us से टाटा,
राहुल जी प्लीज़ आपका स्टॉक भी साथ में रेफरेंस के लिए बताइए, तो उसको लेके ही हम बताएंगे।
तो मैं देखूं, नहीं तो मैं ऐसे कैसे बताऊं कि आरएसआई नीचे जा रहा है इंट्राडे में, आपने कौन से टाइम फ्रेम में देखा है, और प्राइस ऊपर जा रहा है और आरएसआई नीचे जा रहा है, ऐसे तो कैसे हो सकता है? RSI is the strength of the stock, it's the index, it is telling you कि आपका 40, मैंने पैरामीटर चेंज नहीं किया है, आरएसआई का जो मेरा पैरामीटर है वो ही है 14। मैंने फोर्ट, मैं हमेशा पैरामीटर्स करीब करीब वही रखती हूँ बाय डिफ़ॉल्ट। इन बहुत अगर RSI, MACD, super trend, इनमें मैं जनरली uh, कोई पैरामीटर चेंज नहीं करती हूँ, जो है वही रखती हूँ। तो ये भी ये 14 आरएसआई है, मैंने कोई पैरामीटर चेंज नहीं किया है। तो मुझे बताइए आप कौन सा टाइम फ्रेम देख रहे हो, क्योंकि मैं इससे इंट्राडे के लिए भी फाइव पंद्रह मिनट से नीचे नहीं जाऊंगी। बिकॉज एक छोटी सी चीज़ आपको बताती हूँ। चलिए मैं 5 मिनट्स में आपको लेके गई टाटा स्टील। तो 5 मिनट्स में जैसे जैसे ये साइडवेज है, ये यहाँ पे है, यहाँ पर ये ऐसा ब्रेकआउट देगा और बाय द चांस ये यहाँ पे ब्रेकआउट दिया और मूवमेंट आ गया, ये तो चलो आपके रियल की बात है। अभी मैं छोटा सा आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहती हूँ, बहुत बड़ा नहीं दे देती हूँ। चलिए आपका सब चीज़ एक है। अब मैं आपको एक लाइव रिले दिखाती हूँ और just see the movement. RSI is above 70, हमारा सब ऊपर है, ये देखिए ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे, क्यों? ये 5 मिनट्स देख रही हूँ तो 5 मिनट्स में क्या हो रहा है, ये मेरी हार्ट बीट बढ़ा रहा है। 3:30 के बाद तो सब बहुत ग्रीन दिखता है, अच्छी चीज़ दिखती है कि मुझे सब समझ में आ गया, लेकिन रनिंग मार्केट में ये जो मेरी हार्ट बीट बढ़ाता है ना 5 मिनट, ये बहुत तकलीफदायक है। अच्छा खासा आता हुआ प्रॉफिट हाथ से चला जाएगा। आप देख रहे हो इसका मूवमेंट, आरएसआई नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। मैं क्या करूं यही समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा डिफरेंस कितना, 50 पैसा 1 रुपये के अंदर अंदर पूरा आरएसआई हिल रहा है। फिर आपको यहाँ पे नेगेटिव डाइवर्जेंस भी दिख जाएगा, तो भी आपकी लेने की हिम्मत नहीं होगी। फिर वो थोड़ा नीचे ऊपर नीचे ऊपर इस तरह से करेगा। तो मैंने आपको ये क्यों रिप्ले करके दिखाया है, जिससे कि आपको ये समझ में आए। और फ्रेंड्स ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, आप भी इसे कर सकते हो। हाँ, ये पेड सॉफ्टवेयर में अवेलेबल है और मैं सारे पेड यूज़ करती हूँ।
और मैं इसकी कोई मार्केटिंग नहीं कर रही हूँ, लेकिन सिर्फ आपको बता रही हूँ कि ये पेड है और पेड में बहुत सारी फैसिलिटीज़ है। इसको यूज़ करने से क्या होता है कि जब भी मुझे कोई चीज़ को सच में समझना होता है तो मैं आंख बंद करके उसे हर टाइम फ्रेम में बैक टेस्ट में इसी तरह से रिप्ले करती हूँ और फिर देखती हूँ क्योंकि आग और पीछे चली जाती हूँ क्योंकि मुझे ये नहीं पता होता कि यहाँ पे मूवमेंट क्या हुआ होगा। और फिर इसे देखिए, देखिए अभी आप लोग की नज़र इस पे थी, आपने देखा यहाँ पे आरएसआई ऐसा चल रहा है, प्राइस ऊपर जा रहा है, राइट। तो ओवरऑल आरएसआई जब नीचे आएगा तो प्राइस नीचे आएगा, आरएसआई ऊपर जाएगा तो प्राइस भी ऊपर जाएगा। कहीं पे ऐसा नहीं है कि आरएसआई नीचे आ रहा है प्राइस ऊपर जा रहा है। देखिए ये जो चीज़ें होती है ना, ये बहुत हिलाती हैं, right. I hope you got me, I hope I have answered this question.
मैं Ma'am हाँ, उनका स्टॉक तो नहीं आया है बट I guess उनका आंसर हो गया वो क्वेश्चन। तो अमित जी ने वेल्सपन कॉर्प लिखा है, वो non F N O metal stock ही है।
Welspun, चलिए वेल्सपन, ओके। अब देखते हैं क्या ये वही सेक्टर में जो है जो हम बात कर रहे हैं। Let's see, मैं सभी को बता दूं, देख लीजिए साथ में ही। It is welded line pipes provides, अच्छा ये submerged welded electric resistance completely metals में नहीं है, इलेक्ट्रिक्स, मेटल्स, वेल्डिंग पाइप्स, इन सब में ज़्यादा है। ओके, तो अब जब मैं मेटल्स देख रही हूँ तो मेरा थोड़ा सा प्रेफरेंस मेटल्स की तरफ जो कम्प्लीटली मेटल्स में होगा उसमें थोड़ा ज़्यादा रहेगा, ठीक है ना। कोई बात नहीं, हम इसे भी देखते हैं। 70 के ऊपर कहाँ पे आया था, विथ मल्टी ईयर ब्रेकआउट आया था, एक दो मल्टी ईयर ब्रेकआउट के साथ आया था, ठीक है। 70 के ऊपर बंद दिया यहाँ पे, पीरियड जुलाई 2023 307, आज का भाव देख लो। अब ये जब भी मंथली तो आपने 70 के ऊपर देख ही लिया जुलाई 23 के बाद, अब यहाँ पर देखिए कब है, ये भी जुलाई 23 के बाद ही 72 के, सॉरी जुलाई सेवन ट्वेंटी थ्री के बाद 70 के ऊपर आर एस आई है। तो हमने वीकली में भी देख लिया। अब हम डेली में देखते हैं, जब जब वो 70 के ऊपर आया है तो उसने कोई कारनामा किया है या नहीं किया है। तो ये है जून, ये है जुलाई, तो जुलाई में जब भी ये सेवेंटी के ऊपर आया है, ये देखिए ये है जुलाई, तो जुलाई में ये सेवेंटी के ऊपर है, बिल्कुल है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, तो यहाँ पे सेवन परसेंट चलो आपसे छूट गया होगा। तो यहाँ का, यहाँ का मिला के और यहाँ का मिला के, सब मिला के भी छः से सात परसेंट तो आया ही होगा ना, राइट। और कहीं भी आपका उसके नीचे गया नहीं है, फिर यहाँ तक भी अगर खड़े रहो तो आया ही होगा ओवरऑल सात आठ दस परसेंट। उसके बाद वापस जब भी ये सेवेंटी के ऊपर जाता है तो आप खुद इसके कारनामे देखिए कि जब भी ये सेवेंटी के ऊपर जाता है तो कितना मूवमेंट देता है। Let us से यहाँ ये गया सेवेंटी के ऊपर, नहीं, यहाँ से ये सेवेंटी के ऊपर एक ही दिन में आठ परसेंट दे दिया, एक ही दिन में। हम इसी मूवमेंट की तो तलाश में रहते हैं। तो जब भी कोई स्टॉक वीकली और डेली दोनों में सेवेंटी हो तो खाली यही नज़र रखती हूँ कि मैं डेली में कब वो सेवेंटी आए। तो यहाँ पे क्या कहते हैं, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी, यहाँ पे चलो यहाँ पे मिला। अब मैं यहाँ से भी इसको लेती हूँ तो पाँच और दो, आठ परसेंट, सात आठ परसेंट तो फिर भी मिला है। ओके, उसके बाद चलिए यहाँ पे आते हैं। ये सेवेंटी के ऊपर है, नहीं है। यहाँ पे सेवेंटी के ऊपर है, बिल्कुल है। चलिए ये छोड़ दीजिए, गैप अप ओपन हुआ, हमारे हाथ नहीं आया। यहाँ पे लिया, यहाँ पे एक परसेंट आता है, चलो कॉस्ट टू कॉस्ट हो गया, लेकिन दूसरे दिन का तो आठ परसेंट मिल सकता है ना, ठीक है ना। इससे ज़्यादा तो खड़े रहने की ताकत तो भैया एक ट्रेडर में तो नहीं है, राइट। लेकिन अगर खड़े रहें तो थोड़ा सा और मिल सकता है। फिर अगर मैं यहाँ पे भी निकालती हूँ, प्रॉफिट्स बुक करते रहिए। दूसरी बात, अगर 80-85 के आसपास आता रहे आरएसआई तो थोड़ा-थोड़ा प्रॉफिट्स भी बुक करते जाइए, नहीं तो नीचे में वापस कैसे लेंगे। और अब वापस जिस दिन ये 70 आएगा मैं उस दिन सोचूंगी, जब ये 70 के आसपास या 7, अब थोड़ा सा जल्दी लेना है तो 65 देख लीजिए, बस इससे ज़्यादा तो मैं नहीं कोशिश करूँगी कि 50 पे भी चली जाऊँ। डेली में थोड़ा सा तो मूवमेंट चाहिए ना, और साथ में थोड़ा प्राइस एक्शन जिसको हम कहते हैं, मतलब ओपन लो जैसा कोई कैंडल दिखना चाहिए कि मुझे ओपनिंग से ही बाय दिखना चाहिए, ऐसा लगना चाहिए कि पब्लिक बाय करने को तैयार खड़ी है। ये देखिए यहाँ पे भी ओपन और लो ऑलमोस्ट सेम है, फोर नाइन्टी थ्री पॉइंट सेवेंटी और फोर नाइन्टी, मतलब एक परसेंट के अंदर अंदर ये difference. I call that as open low because market ही ऐसा है। यहाँ पे ओपन और लो सेम है, यहाँ पे भी ओपन और लो ऑलमोस्ट सेम है, यहाँ पे भी ओपन और लो 420 और 416 अप्रॉक्सीमेटली वही वन परसेंट के आसपास है। तो ये सब चीज़ें जो होती है मुझे बताती है कि बाइंग है और बाइंग का एक्शन मुझे मिला है। That is what we see as price action, जहाँ पे मुझे आरएसआई का सपोर्ट है, कैंडल का सपोर्ट है और मंथली और वीकली आरएसआई का सपोर्ट है। Yes, do we have questions?
Ma'am अब स्टील स्टॉक्स की जगह सब अपने अपने स्टॉक्स बताने लग गए हैं जिनमें सेवेंटी प्लस है आरएसआई और का ब्रेकआउट आया हुआ है, क्योंकि अभी ये बुल मार्केट में अभी काफ़ी सबको इंटरेस्ट है।
और अगर ये बेयर मार्केट होता तो?
तो मैम और कम आते शायद स्टॉक्स।
नहीं, ऐसी सिचुएशन में मैं मंथली थर्टी के नीचे, वीकली थर्टी के नीचे और डेली थर्टी के नीचे एफ एंड ओ स्टॉक्स ढूंढती। Got it?
तो हमारे व्यूअर्स के लिए एक और स्ट्रैटेजी आ गई है। मैम बीपीसीएल, नालको, मतलब अब वो स्टॉक्स का वो कैटेगरी चेंज हो गया है।
नहीं, कैटेगरी देखिए, अभी मैं इसके बाद वाले में आने वाली थी, वो था कमोडिटीज, और उसके पहले हमने निफ्टी ऑयल देखा ही था ना, तो कमोडिटीज में आ गई। कमोडिटी और ऑयल दोनों देख लो, क्या कहते हो फ्रेंड्स? कब से है मंथली में? मैं मंथली में हूँ दिसंबर मंथ से। R S I is above seventy, मतलब सिक्सटी फाइव के ऊपर ही है ना, तो सेवेंटी ये रहा आपका पहला वाला, जहाँ पे आर एस आई सबसे पहले मेरा मल्टी ईयर ब्रेकआउट में कहाँ देखूंगी, चलिए एक तो मल्टी ईयर ब्रेकआउट बना देते हैं आपके लिए, ठीक है। यहाँ पे आर एस आई सिक्सटी नाइन और यहाँ पे ब्रेकआउट के ऊपर सेवेंटी। तो कौन सा मंथ है ये? ये है हमारे पास जनवरी मंथ। तो जैन के बाद ये सेवेंटी के ऊपर है। अब मैं ये देखूंगी कौन सा वीक सेवेंटी के ऊपर है। ओके, तो जैन के बाद ये नवंबर से है, इसका मतलब वीकली अब तक सेवेंटी के ऊपर है। गुड। अब मैं डेली में देखूंगी किस किस दिन ये सेवेंटी के ऊपर आया है जनवरी में। तो जनवरी में दिसंबर, ये जैन यहाँ पे आया है थोड़ा सा, फिर नीचे उतर गया, फिर यहाँ पे हल्का सा आया है, फिर नीचे उतर गया, लॉस नहीं दिया, मज़ेदार प्रॉफिट नहीं दिया। ओ, लेकिन मैं अपना सिस्टम नहीं छोड़ूंगी, वो मैंने आपको जो है वो है ही है। फिर यहाँ पे जो पकड़ा सेवेंटी, देखो तीन दिन वन दस टका, टू परसेंट, थ्री परसेंट नहीं, टू ही पकड़ो, और सिक्स परसेंट कितना हो गया? तीन दिन में इतना मिल जाए बीपीसीएल में और क्या चाहिए। सब्जेक्ट टू मंथली और वीकली मुझे ये बता रहे थे। तो फ्रेंड्स, आप लोग के जो क्यूरियोसिटी है और जो आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो आपके चार्ट, आप जो मेरे को शेयर्स के नाम ढूंढ ढूंढ के बता रहे हो, तो मुझे ये तो समझ में आ गया कि आप लोगों को ये चीज़ें मिलनी शुरू हो गई, दिखनी शुरू हो गई। कल से आप प्रैक्टिस करोगे। अच्छा, एक चीज़ कैसा रहेगा अगर आप ये चीज़ प्रैक्टिस करके कमेंट बॉक्स में डाल दो तो मैं उसे एटलीस्ट देखूं और नीचे कमेंट भी डाल दूंगी कि यस या राइट और रॉन्ग। क्या कहते हो? अगर मुझसे जवाब चाहिए तो कमेंट में ज़रूर डालिएगा, लेकिन एक कमेंट में एक ही स्टॉक का नाम होना चाहिए। इतने सारे अगर आप दस पंद्रह डाल दोगे तो मैं देखूंगी कैसे? तो मुझे भी तो थोड़ा टाइम चाहिए ना सबको देखने में। तो एक कमेंट में एक ही स्टॉक का नाम डालिएगा। और let us see from tomorrow कब तक आप इसे ढूंढते हो। देखिए, इसे कहते हैं, मैं आपको प्रॉपरली सिखा रही हूँ और अगर आप में सीखने की इच्छा है तो ज़रूर सीखिए, मैं आपको हेल्प करने तैयार हूँ। क्या कहते हो? रेडी?
मैम सबका येस ओके आ ही गया है आपके बात पे।
लेकिन मुझे ये दिखना चाहिए कि मेरे सारे फ्रेंड्स सीखने को तैयार है। ट्रेड की जल्दी मत करना, फिलहाल सीखने की इच्छा रखना। मैं सीखने पे जोर दे रही हूँ, पहले अपना खुद का कॉन्फिडेंस करो और जैसे आपका कॉन्फिडेंस हो जाए उसके बाद एफ एन ओ का ट्रेड नहीं हाथ लगाओगे। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट नहीं है, इंस्ट्रक्शन है। एक क्वांटिटी ट्राई करोगे, एक क्वांटिटी बस, फिर धीरे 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 एक एक दो दो, एक का दो, दो का चार, ऐसे क्वांटिटी करोगे। मार्केट में ऐसे सिग्नल्स आते ही रहते हैं, बारह महीने मिलेंगे, अरे बारह महीने नहीं मिलेंगे, छः सात आठ महीने मिलेंगे, बहुत है। आराम से काम करो। आप सब जॉब करते हो, जॉब के साथ ये मिल जाए तो और क्या चाहिए, आराम से काम कीजिए। Yes, do we have any questions further?
Ma'am ऐसा मतलब आपकी इस बात पे सबका येस ओके येस ओके आया है मैम, और थैंक यू भी काफ़ी सारे लोगों का है फॉर योर नॉलेज।
Thank you friends for liking it. But now I should say thank you, but I will say when, when you really show me that you are studying and practicing it. Then I will say thank you to everyone.
और मैम एक और भी रिक्वेस्ट रही थी कि आपने जो अभी वो डाउन साइड वाली स्ट्रैटेजी बताई थी आरएसआई की, वो एक बार प्लीज़ फिर से समझा सकते हैं?
चलिए हम कोई स्टॉक निकालते हैं जिसमें मंथली की आरएसआई 30 के नीचे थी।
और मैम एग्जिट स्ट्रैटेजी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट है।
एग्जिट स्ट्रैटेजी में माय फ्रेंड्स मेरी आप लोगों से एक सच, सच्ची बताओ एक रिक्वेस्ट है। At every 10% profits please book 20-25%, और लास्ट जब वो 20-25% मतलब 50% आपका बुक हो जाए ना, तो क्या होता है कि कॉस्टिंग कम हो जाती है। और जैसे ही कॉस्टिंग कम हो जाती है उसके बाद at every 10% book 5-10%, और लास्ट में जो फ्री का शेयर बच जाए ना, वो तब तक मत बेचो जब तक मंथली का आरएसआई 30 के नीचे नहीं आ जाए या फिर आपको कंपनी में कोई नेगेटिविटी ना मिले। ओके, मैं जानती हूँ कि फ्री के शेयर्स में कभी 10 शेयर भी फ्री हो सकते हैं, कभी 5 भी हो सकते हैं, कभी 2 भी हो सकते हैं, कभी 100 भी हो सकते हैं, कभी 1000 भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग जो जिसकी जो क्वांटिटी है। और बहुत लोग मुझसे ये भी कहते हैं कि नहीं नहीं हम तो पूरा ही बुक कर लेते हैं, हम ऐसे थोड़े बहुत रखने में विश्वास नहीं रखते। तो एक चीज़ और कहती हूँ फ्रेंड्स, जब आपके पास बहुत बड़ी लिस्ट हो जाए, आपको लगे कि नहीं लिस्ट बहुत ज़्यादा हो गई है, तो उसमें से सारे जो फ्री के शेयर्स हैं उनको बेच के 2-3 जो फ्री वाले ही शेयर्स हैं उन्हीं में कन्वर्ट कर लीजिए। आपको इतनी बड़ी लिस्ट रखने की क्या ज़रूरत है? जो हाई डिविडेंड पेइंग कंपनीज है उसमें कन्वर्ट कर लीजिए फ्री वाले। आपकी कौन सी कॉस्टिंग लगी है प्रॉफिट से। और आप देखना आने वाले 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल, 40 साल में उसकी जो वैल्यू होगी ना, you never know, उसमें से कोई मारुति हो जाए, बजाज फाइनेंस हो जाए, कोई एमआरएफ हो जाए, you never know that, right. फिर आप भी ये सबसे कहोगे कि जब कोई व्हाट्सएप भेजेगा कि किसी ने 1984 या 1986 में ये शेयर लिए तो उसकी इतनी वैल्यू होगी, तो अब आप कहोगे कि भाई मैंने भी 2024 में लिया था, और जब 20, 25, 30 साल बाद बोलोगे कि हाँ मैंने भी 2024 में लिया था और उसकी वैल्यू ये हो गई, तो कैसा रहेगा? तो फ्रेंड्स I think I have answered maximum questions and you have understood. सबके समझ में भी आ गया है। लेट्स सी कितने लोग होमवर्क करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं और फिर मुझसे मिलते हैं। तो फिर से कहती हूँ, मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, उनकी भी हेल्प लो। सब वैरायटीज़ के मैंने अपने सिस्टम से बताया मैं किस तरह से, मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो रिलीज़ किया है मेरे इंडिकेटर्स पे, वो बहुत सारे दिए हैं ऐसे तो आरएसआई पे भी दिया है, मेरे वीडियोस भी दिए कि मैं कौन से इंडिकेटर यूज़ करती हूँ, कैंडल स्टिक्स दिया है, सब कुछ दिया है, ऐसा कौन सा नहीं है बना रही हूँ। देखिए उनको, जिसमें मैक्सिमम लाइक्स होगी उसी टॉपिक को जब मैं नेक्स्ट टाइम आऊँगी तब आपके लिए उस टॉपिक के ऊपर हम लाइव में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, बाय।